हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ तवा फ्राई कलेजी की recipe. बहुत इजी मेथड के साथ, बहुत ही आसान है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए हमें इसके लिए क्या-क्या चाहिए देख लेते हैं। कलेजी बनाने के लिए हम तवा लेंगे, दो से तीन बड़ा चम्मच तेल डालेंगे, एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसको हम हल्का सा भून लेंगे। इसको हमने भून लिया है। 500 ग्राम कलेजी डालेंगे। इसको हम ढककर कलेजी का कलर चेंज होने तक भून लेंगे। ये देखिए कलेजी को हमने भून लिया है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच मिर्ची पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच भुनी कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, एक छोटा चम्मच भुना कुटा हुआ ज़ीरा डालेंगे, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च डालेंगे, एक छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे, टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इसको हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। हम इसको पानी सूखने तक पका लेंगे। ये देखिए इसको हमने पका लिया है। दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा तवा फ्राई कलेजी तैयार है। इसको आप नींबू के साथ सर्व कीजिए। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगा। इसको बनाना बहुत ही इजी है। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारे चैनल indian zaika को सब्सक्राइब कीजिए। आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स तक ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।